Hello friends, good morning. I am here with a new video. RIE के बारे में अपडेट देने के लिए मैं फिर से उपस्थित हूं। तो दोस्तों, आज जो अपडेट्स हैं वो मैं बता देता हूं। आज जो भुवनेश्वर की तो डेट ओवर हो चुकी है और आज या कल में रिजल्ट आ सकता है। कल संडे है, हालांकि सोमवार को भी आ सकता है। और ये जो RIE Mysore, इसकी जो लास्ट डेट है क्वालिफाइंग मार्क्स अपडेट करने की, वो आज ही है। तो आज चूक मत जाना, फिर कहोगे सर आज मैं तो मार्क्स अपडेट नहीं कर पाया, अब मैं क्या करूं। तो दोस्तों फिर कुछ नहीं हो पाएगा। तो आप जो मार्क्स हैं वो अपडेट कर दीजिए। यहाँ साफ लिखा है last date for entering qualifying examination marks for BEd and MEd in RIE Mysuru is fifth December 2020. The candidates updating the marks for these courses after the last date will not be considered for rank generation. फिर आप कहोगे सर ये ए, हम तो रह गए, तो कोई मान्य नहीं होगा। ऐसे ही जो नीरी शिलोंग के लिए है उसकी लास्ट डेट है वो दस ही है, अभी कोई चेंज नहीं है। देखो RIE Mysore की क्या पता शाम तक वो बढ़ा सकते हैं या नहीं बढ़ा सकते, कुछ नहीं, लेकिन आज आप अपने मार्क्स अपडेट कर देना प्लीज, ठीक है। अजमेर की जो डेट है वो बाद में डिक्लेयर होगी, अभी तक उन्होंने कुछ भी वो डेट पब्लिश नहीं की है। अब चलें तो आपको मैं मैसूर के बारे में थोड़ा अपडेट और कर देता हूँ। तो मैसूर के बारे में जो नया कुछ भी नहीं है, चार तारीख को कल एक एडमिशन नोटिस निकला है, सर्टिफिकेट इन स्कूल लाइब्रेरी। ये देखिए यहाँ पे आपको मिलेगा certificate in school admission notice, certificate in school library. आप RIE Mysore की वेबसाइट पे जाके इसको देख सकते हैं। तो यहाँ पे आपको छः महीने का कोर्स है, ऑनलाइन ही होगा, तीन हज़ार रुपये में आप इसको कर सकते हैं अगर आप चाहें तो। देश के किसी भी भाग का व्यक्ति इसको कर सकता है, आप फॉर्म फिल कर सकते हैं अगर आपको चाहिए तो। और कोई जानकारी आपके भुवनेश्वर से भी नहीं आ रही है, बस यही है, रिजल्ट एक दो दिन में आ जाएगा। अजमेर की भी नहीं आ रही है। तो मैं जो क्वेश्चंस पूछे गए हैं मैं उनके जवाब दूंगा। यूट्यूब पे बच्चे क्वेश्चन पूछते हैं और मुझे अच्छा भी लगता है और मैं ज़्यादातर वीडियो बना के ही जवाब देता हूँ। और अजमेर की जो बात है कि ऑनलाइन क्लासेस कब शुरू होगी वो भी मैं बताऊंगा। तो भोपाल से तो एडमिशन प्रक्रिया ओवर हो ही चुकी है। तो अब देखते हैं मेरे से क्या क्या क्वेश्चन पूछे गए हैं। कमेंट है अनुमति साहू जी का, thank you sir for replying भी, thank you for updation update updation sir. तो देखो ये तो मेरा फ़र्ज़ है, मैंने आपको पहले बताया ड्यूटी है एक टीचर की, और जब चैनल बनाया है तो ये ड्यूटी पूरी करनी ही पड़ेगी। शांतिलाल नाइक कहते हैं RIE Ajmer की ऑनलाइन क्लासेस कब चलेगी, बीए बीएड प्लीज़ बताओ सर। तो शांतिलाल जी ये जल्दी ही आपको बताया जाएगा जब सूचना मिल जाएगी, क्योंकि वहाँ से अभी कोई सूचना ही मिल रही। मैं इतना कहना चाहूँगा कि अजमेर में थोड़ा सा काम थोड़ा धीमी गति से हो रहा है बजाय और जगह के। जैसे भोपाल में बहुत तेज़ गति से हो गया था, मैसूर में भी हो गया है, भुवनेश्वर में भी हो गया, ये थोड़ा सा धीमी गति से हो रहा है, क्योंकि नहीं तो एक सेमेस्टर हो सकता था इसमें। अब शांतिलाल जी का ही दूसरा है, यही दो बार रिपीट किया इन्होंने। निर्लिप्त निर्लिप्ता पलाई लिखती हैं, sir I have 80.5 percent in graduation OBC non creamy layer category RI Bhubaneswar में सिलेक्शन होगा क्या? तो आपका, आपकी उम्मीदें बहुत ज़्यादा हैं सिलेक्शन होने की, इतना ही कह सकते हैं। अनुमति साहू जी ने उनको जवाब ही दिया, पक्का हो जाएगा। तो मैं पक्का तो भाई देखो कोई, लेकिन मुझे भी उम्मीद है कि आपका हो जाना चाहिए। ओम प्रकाश डांगी लिखते हैं, सर मेरे दसवीं में seventy eight point point seventy eight percent और बारहवीं में sixty three point eighty percent है, क्या मैं अब बस आगे कुछ भी नहीं है, मैं फॉर्म, आप ये फॉर्म फिल कर सकते हैं, ये मैं बता देता हूँ। अगर आपने ऐसा लिखा है कि फॉर्म फिल कर सकता हूँ तो आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं। और मैं इसके बारे में डिटेल वीडियो बनाऊंगा बाद में। सर मेरा सीनियर सेकेंडरी सर्टिफिकेट 2017 का है, मेरा एडमिशन होगा क्या? तो ओम लवर जी आपको कहना चाहता हूँ 2017 में के बाद आपने आगे पढ़ाई नहीं की क्या? सीनियर सेकेंडरी आपने कर ली तो आपने फर्स्ट ईयर भी किया होगा, सेकंड ईयर, थर्ड ईयर, आपने अब तक 2020 में आपने ग्रेजुएशन कर लिया होगा, तो ग्रेजुएशन कर लिया होगा तो आप बीएड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने बीए बीएड या बीएससी बीएड के लिए अप्लाई करना है फोर ईयर डिग्री कोर्स के लिए, तो आप एलिजिबल अब नहीं है, क्योंकि आप 17 का जो आप सत, बारहवीं के साथ आप 2017 में और 18 में और 19 में तीन साल ही अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने ग्रेजुएशन कर लिया तो आप अप्लीकेबल है, आप अप्लाई करने योग्य है। जीवन साधु रीना लिखती हैं, when R I twenty twenty one admission from come out B A B Ed. हाँ, तो ये अप्रैल के लगभग में इनकी वो नोटिफिकेशन निकलता है और मैं इसकी जानकारी देता रहता हूँ। आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे आपको कोई दिक्कत नहीं हो। नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिए, जो ही मेरा नया वीडियो आएगा आपको पता लग जाएगा कि हाँ एडमिशन प्रोसेस चालू है, नोटिफिकेशन निकल गया है। तो जीवन साधु रीना जी आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और जो ऊपर जो मैंने उनसे बात की है उनको भी मैं कहना चाहूँगा, ओम प्रकाश जी डांगी हैं, ओम लवर हैं, सबको कहना चाहूँगा कि आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कोई भी बात नई बात आएगी मैं बता दूंगा। जेनिफर जी लिखती हैं, Evangeline Jennifer, what is the procedure to join BSc BEd 2021 2021 में इन आर आई मैसूरू। तो आप आर आई मैसूरू की हैं तो मैं आपको बता देता हूँ, प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल, आप सब्सक्राइब कर लेंगे, उसके बाद नोटिफिकेशन आएगा मैं आपको बता दूंगा। प्रोसीजर ये है कि अगर आपने ट्वेल्थ पढ़ रही हैं या हाँ, इन्होंने नीचे लिख भी रखा है कि application form will be appear, नहीं ये जवाब दिया है इन अप्रैल 2021। देखिए मेरे सब्सक्राइबर भी शाहाना शेरिन ने लिखा है, ये अपने आप ही जवाब देते हैं, शाबाश, thank you. तो आप है तो बस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, फिर आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा। और प्रोसीजर यही है, बस वो नोटिफिकेशन आएगा, आपको अप्लाई करना है। फिर सीईई एग्जाम होगा, याद रखिए अब की बार सीईई एग्जाम नहीं हुआ, परसेंटेज बेस पे एडमिशन हुआ है, लेकिन हर बार ये नहीं होगा, अगली बार सीईई कंडक्ट होगा, कॉमन एंट्रेंस एग्जाम होगा जो पांचों आरआई का एक ही होता है। मैसूर के लिए कोई अलग से एग्जाम नहीं होगा, R I Mysore, Bhopal, Ajmer सबके लिए एक ही एग्जाम होगा, ठीक है। और बीएससी बीएड और बीए बीएड के लिए भी अलग अलग नहीं होगा, एक ही एग्जाम होगा। आप तैयारी कीजिए, मेरे मोर देन हंड्रेड वीडियोज़ मेरी प्लेलिस्ट में है, तो मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप वहाँ पढ़ाई कर सकते हैं। वहाँ बायोलिंगुअल वीडियो है, इंग्लिश में भी है, हिंदी में भी है, ठीक है। अब मैं आगे थोड़ा सा एक दो क्वेश्चन और ले लेता हूँ। अच्छा क्वेश्चन, हाँ, फिर जेनिफर जी लिख, sir I want to join in R I, what is the question pattern, please explain sir, now I am studying twelfth twelfth class. ये तो आपके लिए प्लस पॉइंट है, आप ट्वेल्थ में पढ़ रही हैं तो आपका इसी साल हो जाए। तो आप मेरे जो पुरानी वीडियोज़ हैं जो मैंने डाल रखे हैं तो उसमें क्वेश्चन पेपर भी डाल रखे हैं मैंने, तो उनको देख सकती हैं। telegram channel पे मैंने और भी पेपर डाल रखे हैं, तो वो पैटर्न को आप देख सकते हैं। जो ट्वेल्थ पास करने के बाद मैंने दो हज़ार उन्नीस के वीडियो डाल रखे हैं, उनके क्वेश्चन भी डाल रखे हैं और आंसर भी डाल रखे हैं, तो आप उन वीडियोस को देख सकते हैं, तो उससे आपको मदद मिल जाएगी, ठीक है। यहाँ मोनू जी ने जवाब दे रखा, check his playlist of previous previous paper given in description box. Description box में आपको लिंक मिल जाएगा। तो ये आपके क्वेश्चंस थे। और शहाना शिरीन लिखती है कि entrance is carried by common entrance exam in this year, there no exam due to Covid, based on plus two mark admission conduct. Thank you Shahana ji, आपने जवाब दिया इनको। तो ये हो गया है। सर भुवनेश्वर का पुरंदर प्रसाद लिखते हैं प्रधान, सर भुवनेश्वर का बीएड एंड एमएड का रैंक कार्ड रिलीज होगा क्या? हाँ हाँ होगा, रिलीज होगा और जल्दी ही होगा, बस आपको एक दो दिन इंतजार करना पड़ेगा। शिवानी नरूका लिखती है, ma'am B B A plus B Ed की प्रिपरेशन कैसे करें आर आई अजमेर के लिए? तो आपको ये चीज़ें मेरी प्लेलिस्ट में मिल जाएंगी, पुराने पेपर मिल जाएंगे, और मैं इनके लिए नरूका जी, नर, शिवानी नरूका जी, मैं अलग से वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है, आप चिंता नहीं करें। तो आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा, और मैं आपको साफ बता देता हूँ कि मैं आर आई ई के लिए आपको बार बार वीडियो बनाकर बताता रहता हूँ। आपके जो क्वेश्चन है उनके ऊपर भी मैं वीडियो बनाता हूँ, और आप बताइए मेरे को कैसे वीडियो बनाने हैं। अभी मैं एडमिशन प्रोसेस है उसके लिए पूछा गया है, तो मैं उसके ऊपर एक वीडियो बनाने वाला हूँ, आजकल मैं ही बना दूंगा, ठीक है दोस्तों। ए, पर इतना ज़रूर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे आपको प्रॉब्लम नहीं हो, ए, कोई कुछ चूके नहीं। और पसंद आए तो लाइक भी कीजिएगा, और उपयोगी लगे, यूजफुल है तो आप इसको शेयर भी कीजिएगा। Thank you, नमस्कार, जय हिंद।